दोस्तों, Delhi ias academy के test number eight Indian polity के 50 क्वेश्चन हम लोग डिस्कशन करेंगे। इसमें भारतीय संविधान के स्रोत, संवैधानिक इतिहास, संविधान सभा, प्रस्तावना, मंत्रिपरिषद, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति जैसे कुछ टॉपिक के ऊपर 50 क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे, जो कि बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। इस पेपर का पीडीएफ आप CGPSC WITH RITESH GUPTA के telegram चैनल में जाके डाउनलोड कर सकते हो। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से, जिसमें आपको सही जोड़ी मिलाना है। तो आपको हमेशा ऑप्शन में फर्स्ट टारगेट ये होना चाहिए कि चार ऑप्शन में आपको मैक्सिमम ऑप्शन को आप एलिमिनेट करते हो। तो इसमें शुरुआत करते हैं कि 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में हम लोगों ने पढ़ा है कि बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल घोषित किया गया था और बंगाल के गवर्नर पहले बंगाल गवर्नर जनरल हुए थे वॉरेन हेस्टिंग्स। एक के होंगे दो, तो ए का होगा दो, तो ये दोनों हो सकते हैं, ये दोनों नहीं हो सकते। ये सीधा दो ऑप्शन को आप काट दोगे। अठारह सौ तिरपन में डलहौजी वायसराय थे, तो बी का हो गया तीन, तो ये दोनों ठीक है। 1919 के एक्ट को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड एक्ट कहा जाता है, तो सी का हो गया एक, तो इस प्रकार ऑप्शन ए इसका सही आंसर होता है। 1935 में वेलिंगटन इसके वायसराय थे। सेकंड क्वेश्चन होता है, निम्नलिखित विशेषताएं किस एक्ट से संबंधित हैं? तो कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हम लोग जानते हैं 1774 में कलकत्ता की सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी और यह स्थापना 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से की गई थी। बंगाल के इस एक्ट में बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल का पद दिया गया था। कर्मचारियों को किसी भी प्रकार का उपहार, परितोषण ग्रहण करने की मनाही कर दी गई थी। कंपनी शासन के लिए प्रथम लिखित संविधान प्रस्तुतिकरण भी किया गया था। तो इसका आंसर होगा रेगुलेटिंग एक्ट 1773। नेक्स्ट क्वेश्चन में भारतीय संविधान में नागरिकों को प्राप्त स्वतंत्रता के अंतर्गत निम्न में से क्या शामिल है? तो ये जो क्वेश्चन है आपका प्रस्तावना से संबंधित क्वेश्चन है। प्रस्तावना में कुछ उद्देश्य और प्रस्तावना के कुछ दर्शन दिए हुए हैं। प्रस्तावना के दर्शन आपको पता होना चाहिए विद सीक्वेंस के साथ कि भारत संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, पंथ संपूर्ण प्रभा संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक और गणराज्य। Sovereign, socialist, secular, democratic republic of India, ये आपको पता होना चाहिए, ये संविधान का दर्शन है। इसके साथ प्रस्तावना में कुछ न्याय दिए हुए हैं और कुछ स्वतंत्रता दिए हुए हैं, उसके बाद कुछ समता दिया हुआ है। तो ये चारों चीज़ें आपको प्रस्तावना की सीक्वेंसली अच्छे से याद होनी चाहिए। दर्शन में हम लोगों ने ये देखा। न्याय में क्या है, सामाजिक आर्थिक और राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात की जाती है। स्वतंत्रता में विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता की बात की गई है। तो स्वतंत्रता में ये पांच चीज़ों के बारे में बात किया गया है और यही क्वेश्चन में पूछा गया है। नागरिकों को प्राप्त स्वतंत्रता के अंतर्गत निम्न में से क्या शामिल है? स्वतंत्रता है विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता दी गई है। तो उपरोक्त सभी इसके आंसर हो जाएंगे। ये सारी चीज़ें देख रहे हैं। समता में क्या है? विचार, प्रतिष्ठा और अवसर की समता। समता में प्रतिष्ठा व अवसर की समता संविधान में दी गई है। तो प्रस्तावना में ये दर्शन, न्याय, स्वतंत्रता और समता, ये चारों चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं चौथे नंबर का। इसमें भी सही जोड़ी आपको मिलाना है, आपको एलिमिनेट करने का प्रयास करना है। नियम समिति, इसमें सबसे प-, किसी भी समिति के बारे में आपको कुछ पता हो चाहे ना पता हो, सबको पता है कि संविधान के प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष थे वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। सी के हो गया एक, सी का एक, सी का एक दो ऑप्शन में है, तो ऑप्शन ए नहीं होगा, ऑप्शन डी नहीं होगा, ये दोनों ऑप्शन आपको सीधा सीधा डिलीट कर देना है। अब या तो होगा सी या तो होगा बी। अब नेक्स्ट देखते हैं, नियम समिति जो है इसके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। ए का हो गया तीन, ए का तीन, तो ये ऑप्शन आपका सही होता है। संघ शक्ति समिति, दो प्रकार की संघ की समितियां थी, संघ शक्ति समिति और संघ संविधान समिति। तो संघ की कोई भी समिति की बात आती है तो आपको पता होना चाहिए कि इसके अध्यक्ष होंगे जवाहरलाल नेहरू और प्रारूप समिति के डॉक्टर अंबेडकर, नियम समिति के डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। मौलिक, ये उप समिति की बात की जा रही है, इसके ऊपर मैं बता दूं कॉन्सेप्ट में रूप में, मौलिक अधिकारों, अल्पसंख्यकों, जनजातियों तथा बहिष्कृत क्षेत्र के लिए सलाहकार समिति का गठन किया गया था। तो उसके जो अध्यक्ष थे वो सरदार पटेल थे और इसके अंतर्गत दो उप समितियां बनी थी। मौलिक अधिकार उप समिति एक होता है मौलिक अधिकार उप समिति, इसके जो अध्यक्ष थे वो जे बी कृपलानी थे, जे बी कृपलानी। इसी के साथ एक दूसरी समिति थी अल्पसंख्यक उप समिति, जो क्वेश्चन में पूछा है। उप समिति, अल्पसंख्यक उप समिति के जो अध्यक्ष थे वो एच सी मुखर्जी।
तो इसका अल्पसंख्यक उप समिति के अध्यक्ष थे एच सी मुखर्जी, डी का चार, डी का चार ऑप्शन बी हमारा सही होता है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि मौलिक अधिकार अल्पसंख्यकों के लिए जो सलाहकार समिति बनी थी उसके अध्यक्ष जो थे वो सरदार पटेल थे, लेकिन उसके अंदर उप समितियां बनी थी जिसमें मौलिक अधिकार उप समिति और अल्पसंख्यक उप समिति थे। तो मौलिक अधिकार उप समिति के जो अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी और अल्पसंख्यक उप समिति के अध्यक्ष थे वो एच सी मुखर्जी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए एवं सत्य कथन का चयन कीजिए। आपको यहाँ पे सत्य कथन को आपको अंडरलाइन करना है, सत्य कथन बताना है। भारतीय संविधान के निर्माण हेतु संविधान सभा के कुल पंद्रह अधिवेशन हुए। तो ये हमको सीधा सीधा पता है कि पंद्रह अधिवेशन नहीं हुआ था, टोटल हमारे ग्यारह अधिवेशन हुए थे। तो ये ऑप्शन तो आपका सीधा सीधा गलत है। और सत्य बताना है तो एक होगा नहीं हमारे आंसर में, तो सत्य बताना है तो इसमें एक है तो ये नहीं होगा। उपरोक्त सभी लिखा है, इसमें भी एक है, मतलब ये भी नहीं होगा। तो आपका ऑप्शन बी या फिर ऑप्शन सी हो सकता है। संविधान सभा के सदस्यों में कुल पंद्रह महिलाएं थीं, ये आपको पता होना चाहिए। कई बार वन, वन पॉइंट क्वेश्चन में भी पूछा जा चुका है कि संविधान सभा में कितनी महिलाएं थीं, तो संविधान सभा में पंद्रह महिलाएं थीं, ये आपको पता होना चाहिए, ये एकदम सही कथन है। संविधान सभा में मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों हेतु सलाहकार समिति के अध्यक्ष सरदार पटेल थे। इन प्रीवियस क्वेश्चन में हम लोगों ने इसका एक्सप्लेनेशन देखा है और ये एकदम सही है। तो ऑप्शन दो और तीन सही है, तो इसका आंसर हो गया सी। राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग की प्रक्रिया में कौन से सदस्य भाग नहीं ले सकते? महाभियोग की प्रक्रिया है, भाग नहीं लेने की प्रक्रिया है। राष्ट्रपति के जो चुनाव होता है उसमें कुछ सदस्य निर्वाचन के समय भाग लेते हैं और उसके कुछ सदस्य निर्वाचन के समय जो भाग लेते हैं वो उसके महाभियोग के समय वो भाग नहीं ले सकते। तो ये इसके लिए आपको दो पॉइंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपको हमेशा पता होना चाहिए कि इसके महाभियोग के समय संसद के दोनों सदनों के नामांकित या मनोनीत जो सदस्य हैं जिन्होंने राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लिया था, इस महाभियोग में भाग ले सकते हैं। मतलब मनोनीत सदस्य सदन के, संसद के सदन के दोनों सदन के जो मनोनीत सदस्य हैं वो राष्ट्रपति के निर्वाचन के समय भाग नहीं लेते हैं, लेकिन उनके महाभियोग के समय वो भाग लेते हैं। ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। सेकेंड चीज़, निर्वाचन के समय जो राज्यों के विधायक होते हैं वो निर्वाचन के समय भाग लेते हैं, लेकिन इसके महाभियोग प्रस्ताव में भाग नहीं लेते हैं। जो एमएलए होते हैं, विधायक होते हैं, वो इसमें भाग नहीं लेते हैं।
तो महाभियोग के समय ये दो पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको दोनों पता होना चाहिए कि मनोनीत सदस्य सदन के दोनों जो सद-, सदनों के मनोनीत सदस्य हैं वो निर्वाचन में भाग नहीं लेते हैं, लेकिन महाभियोग में भाग लेते हैं। उसी प्रकार जो राज्य के विधानसभाओं के जो निर्वाचित सदस्य हैं, निर्वाचित सदस्य राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेते हैं लेकिन महाभियोग में भाग नहीं लेते हैं। ये दोनों पॉइंट आपको अच्छे से पता होना चाहिए। इसके बाद आप देखिए कि सदस्य भाग नहीं लेते हैं तो दिल्ली विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग नहीं लेते हैं, सही बात है। उत्तर प्रदेश विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग नहीं लेते हैं, ये भी सही बात है। राज्यसभा के मनोनीत सदस्य भाग लेते हैं, भाग लेते हैं, तो नहीं ले सकते में ये दोनों ऑप्शन सही है, एक दो आपका सही होगा, तो इसका आंसर ए सही होगा। ये आपको फैक्ट बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में भारतीय शासन अधिनियम 1935 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए एवं सत्य कथन का चयन कीजिए। सत्य कथन बताना है। तो भारतीय शासन अधिनियम 1935 के द्वारा प्रांतों में द्वैत शासन का अंत कर दिया गया था, एकदम सही बात है। प्रांतों में द्वैत शासन का अंत किया गया था और केंद्र में द्वैत शासन लाया गया था और प्रांतों में संपूर्ण स्वायत्त संपूर्ण स्वायत्तता दी गई थी। प्रांतों में संपूर्ण स्वायत्तता दी गई थी और राज्यों में द्वैत शासन को समाप्त करके केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना की गई थी। इस अधिनियम द्वारा प्रांतों में द्विसदनीय पद्धति की शुरुआत की गई थी, ये भी सही बात है। द्विसदनीय पद्धति की शुरुआत केंद्र में 1919 के एक्ट से हुआ था, लेकिन राज्यों में 1935 के एक्ट से हुआ। इस अधिनियम द्वारा दलित जातियों, महिलाओं और मजदूर वर्ग के लिए अलग से निर्वाचन की व्यवस्था की गई थी, ये भी बात एकदम सही है। तो सात का ऑप्शन डी इसका आंसर होगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए एवं असत्य कथन का चयन कीजिए। असत्य कथन का चयन करना है। राष्ट्रपति के महाभियोग का प्रस्ताव केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है। देखिए, महाभियोग का प्रस्ताव जो है वो अर्धन्यायिक प्रक्रिया है। राष्ट्रपति का महाभियोग की प्रक्रिया एक अर्धन्यायिक प्रक्रिया कहलाती है। इस अर्धन्यायिक प्रक्रिया में किसी भी सदन में आप महाभियोग के प्रस्ताव को ला सकते हो। उस प्रस्ताव को किसी भी सदन में ला सकते हो और जिस सदन में आप लाएंगे उस सदन के उस जिस सदन में इस आरोपों को साबित करने के लिए लाया गया है वो किसी भी सदन में लाया जा सकता है। उस सदन के एक चौथाई सदस्य, जिस सदन में आरोप लगाए गए हैं उस सदन के एक चौथाई सदस्य उसके आरोप पत्र पे हस्ताक्षर करेंगे और वो सदन में वो प्रस्तुत हो जाएगा। और उस प्रस्ताव पर अगर दो तिहाई बहुमत से पारित हो जाता है तो उसको दूसरे सदन में भेजा जाएगा और उस दूसरे सदन का काम होगा उस आरोपों की जांच करना। क्योंकि यहाँ पे जांच शामिल हो रहा है, इसीलिए इसको एक अर्धन्यायिक प्रक्रिया कहा जाता है। हाफ जुडिशरी, अर्धन्यायिक प्रक्रिया। महाभियोग को, राष्ट्रपति के महाभियोग को अर्धन्यायिक प्रक्रिया कहा जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो इसकी राष्ट्रपति का पर महाभियोग का प्रस्ताव केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है, ये कथन एकदम गलत है। इस प्रस्ताव पर, इस प्रस्ताव की सूचना राष्ट्रपति को चौदह दिन पूर्व देना आवश्यक है, ये सही है। इस प्रस्ताव की सूचना पर सदन के कम से कम आधे सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए, ये गलत है। सदन के एक चौथाई सदस्य को हस्ताक्षर होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं लगता है, तो ये ऑप्शन भी आपका गलत है। असत्य कथन का चयन कीजिए, तो एक और तीन आपका असत्य है, तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाता है। इस प्रकार आपको महाभियोग के बारे में जानकारी हो गया होगा। क्वेश्चन नाइन में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और असत्य कथन का चयन कीजिए। असत्य कथन का चयन करना है। अध्यक्षीय शासन प्रणाली में प्रधानमंत्री कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान होता है। अध्यक्षीय और दो प्रकार की शासन प्रणाली होती है, एक होता है अध्यक्षीय और एक होता है संसदीय। अध्यक्षीय में जो होता है वो कार्यपालिका और राष्ट्र का दोनों के जो प्रमुख होते हैं वो होते हैं राष्ट्रपति। अध्यक्षीय शासन प्रणाली में कार्यपालिका और जो राष्ट्र दोनों के प्रमुख होते हैं वो होते हैं राष्ट्रपति, और ये प्रक्रिया अपनाई जाती है अमेरिका जैसे देशों में। संसदीय शासन प्रणाली जो भारत में अपनाया जाता है, इसमें कार्यपालिका के प्रमुख जो होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं, लेकिन जो राष्ट्र के प्रमुख होते हैं वो होते हैं राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट। कार्य के प्रमुख, कार्यपालिका के प्रमुख प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति होते हैं, राष्ट्र के प्रमुख होते हैं राष्ट्रपति। ये होती है संसदीय प्रणाली में, और भारत में संसदीय प्रणाली अपनाई जाती है। तो अध्यक्षीय शासन प्रणाली में प्रधानमंत्री का तो कोई रोल ही नहीं है, यहाँ पे प्रधानमंत्री नहीं होते, कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान होता है। अध्यक्षीय शासन प्रणाली में राष्ट्रपति वास्तविक प्रधान होता है, तो ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। भारत में अध्यक्षीय शासन प्रणाली का प्रचलन है? नहीं, भारत में संसदीय शासन प्रणाली। भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषताओं में ग्राम पंचायतों की स्थापना की गई है। आर्टिकल 243 में ग्राम पंचायतों की स्थापना की गई है, तो ये ऑप्शन सही हो गया। असत्य कथन का चयन करना है तो एक और दो असत्य हैं, तो आपका ऑप्शन ये एक सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दसवां। भारतीय संविधान, भारतीय राज्य क्षेत्रों पर ब्रिटिश क्राउन के स्वामित्व के दावों का प्रथम वैधानिक दस्तावेज किस एक्ट को कहा जाता है? तो ये आपको जब आप एम लक्ष्मीकांत की बुक पढ़ेंगे तो सत्रह सौ चौरासी का एक्ट आप जब पढ़ोगे उसमें, तो उसमें दो चीज़ें लिखी हुई हैं।
और वो दोनों चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण हैं। एक पहला क्या है कि इस एक्ट के द्वारा बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना की गई थी। बोर्ड ऑफ कंट्रोल नियंत्रण बोर्ड की स्थापना की गई थी। और दूसरा जो था, भारत के, भारत में कंपनी के अधीन क्षेत्र को, भारत में कंपनी के अधीन क्षेत्र को पहली बार ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र कहा गया था। भारत में कंपनी के अधीन क्षेत्र को ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र कहा गया था। ये दोनों पॉइंट सत्रह सौ चौरासी एक्ट के बहुत महत्वपूर्ण हैं। तो ये ब्रिटिश क्राउन के स्वामित्व वाला दावा जो है वो सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट में किया गया था। तो इसका ऑप्शन डी सही होगा। इस प्रकार अब ग्यारहवां क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और असत्य कथन का चयन करना है। राष्ट्रपति के चुनाव संबंधी विवादों का विनिश्चय केवल उच्चतम न्यायालय में किया जाएगा, इसका वर्णन अनुच्छेद इकहत्तर में किया गया है। असत्य कथन का चयन करना है। उच्चतम न्यायालय द्वारा किसी राष्ट्रपति के निर्वाचन को जब अवैध घोषित किया जाएगा तो उस व्यक्ति द्वारा राष्ट्रपति के रूप में पूर्व में लिए गए सारे निर्णयों को अवैध घोषित कर दिया जाएगा। ये ऑप्शन बहुत गलत बात है, क्योंकि राष्ट्रपति के जो निर्णय होते हैं वो कार्यपालिका के निर्णय होते हैं जिसके ऊपर सिर्फ राष्ट्रपति साइन करते हैं। तो राष्ट्रपति के द्वारा पहले जो भी काम किया जाता है उसको निरस्त नहीं किया जाता है, वो सभी वैध होते हैं, बस उनको हटा दिया जाता है। राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में यदि रिक्तता है तो राष्ट्रपति का चुनाव अवैध घोषित हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। कोई अगर सीट खाली है फिर भी राष्ट्रपति का चुनाव करवाया जाता है। तो दो और तीन तो आपका गलत हो गया। एक के अनुच्छेद इकहत्तर को आपको पढ़ना है। अनुच्छेद इकहत्तर सही है, इसमें निर्वाचन विवाद का निश्चय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा लिया जाता है, ये ऑप्शन एक का सही है। तो ऑप्शन एक सही है, असत्य कथन का चयन करना है, दो और तीन इसके गलत हैं, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होता है। अनुच्छेद इकहत्तर आपको पता होना चाहिए कि राष्ट्रपति के चुनाव संबंधी विवादों का निश्चय केवल उच्चतम न्यायालय में किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, संविधान सभा के प्रमुख बैठकों की तिथि एवं कार्यवाहियों को सम्मिलित कीजिए। संविधान सभा जब भी आप पढ़ो तो इसके कुछ प्रमुख तारीखों को एकदम अच्छे से पता होना चाहिए। एक तो क्या कि संविधान सभा जो है इसका गठन हुआ था कैबिनेट कमिटी, कैबिनेट मिशन के तहत, कैबिनेट मिशन के तहत संविधान सभा का गठन किया गया था। और संविधान सभा की पहली बैठक जो हुई थी वो पहली बैठक नाइन दिसंबर को हुई थी, जिसमें अस्थायी अध्यक्ष के रूप में सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया था। सेकेंड बैठक हुई थी ग्यारह दिसंबर में, जिसमें स्थायी अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष के रूप में चुन लिया गया था।
नेक्स्ट मीटिंग हुई थी तेरह दिसंबर को, जिसमें जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव को, उद्देश्य प्रस्ताव को सदन में रखा था और यही उद्देश्य प्रस्ताव 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को पास कर दिया गया था। तो यही चीज़ पूछा है, 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को उद्देश्य प्रस्ताव पास हो गया था। 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था। 9 दिसंबर को संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी और 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष का चुनाव किया गया था। तो इस प्रकार ऑप्शन आपका सी सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तेरहवें नंबर का, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन कीजिए। सत्य कथन का चयन करना है। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा संविधान में प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द को जोड़ा गया था। तो आपको पता होना चाहिए कि प्रस्तावना में एक बार संशोधन किया गया था और वो बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत ही किया गया था। और संविधान के प्रस्तावना में एक हुआ समाजवाद शब्द, दूसरा है पंथ निरपेक्ष और तीसरा है अखंडता। ये तीन शब्द जोड़े गए थे और ये तीनों शब्द बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत ही जोड़े गए थे। चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा प्रस्तावना में समाजवादी अखंडता शब्द को जोड़ा गया था। ये गलत है, ये सही है। भारतीय संविधान में भारत की जनता को ही समस्त शक्तियों का केंद्र बिंदु माना गया है, ये कथन भी सही है। सत्य कथन का चयन करना है, एक और तीन सही है, तो इसका ऑप्शन भी सही हो जाता है। भारत के उपराष्ट्रपति के बारे में कुछ पूछा है तो अभी करंट में 2023 में जे जे पी धनखड़ हमारे उपराष्ट्रपति हैं। इससे पहले 2017 में वेंकैया नायडू थे। उससे पहले 2007 से लेके 2017 तक दो टर्म के लिए हामिद अंसारी को बनाया गया था। उससे पहले हामिद अंसारी से पहले शेखावत जी थे। तो ये आपको पीछे से सीक्वेंस पता होना चाहिए। इससे पहले हामिद अंसारी से पहले शेखावत थे। हामिद अंसारी दो बार टर्म बने थे 2007 से 17 तक। डी का हो गया चार, तो ये और ये दोनों ऑप्शन हो सकते हैं, ये दोनों नहीं होंगे। हामिद अंसारी से पहले पता है शेखावत जी थे, तो बी, बी का यही हो जाएगा, सात से पहले शेखावत जी। बी का दो, बी का दो, या तो यह होगा या तो ये होगा, तो ये तो होगा ही नहीं, तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। आपको दो ही पता है, फिर भी आप इसको टिक कर सकते हो। बाकी के आर नारायण और वी वी गिरी इससे पहले के थे।
किस संविधान संशोधन द्वारा संपत्ति के मूल अधिकार को विधिक अधिकार में कन्वर्ट कर दिया गया था? संपत्ति के मूल अधिकार को विधिक अधिकार में आर्टिकल 300 का में जोड़ा गया है और ये किया गया था चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होता है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कर सत्य कथन का चयन कीजिए। उपराष्ट्रपति को पद से हटाने के लिए सत्य कथन का चयन करना है। उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का प्रस्ताव केवल राज्यसभा द्वारा लाया जा सकता है, तो ये ऑप्शन सही है क्योंकि उपराष्ट्रपति जो होते हैं वो राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं, इसीलिए उनको हटाने का प्रस्ताव केवल राज्यसभा में लाया जा सकता है। उपराष्ट्रपति का पद रिक्त होने पर चुनाव कराने की कोई नियत सीमा समय नहीं है, ये भी सही है। उसमें संविधान में लिखा गया है कि उपराष्ट्रपति का पद खाली होने से पहले ही उपराष्ट्रपति का पद भर लिया जाएगा। अगर किसी स्थिति में उपराष्ट्रपति का पद खाली है तो ये शीघ्र आता शीघ्र ही उसका चुनाव करके उसको भरा जाना चाहिए। तो इसके दोनों ऑप्शन सही हैं, तो इसके आंसर हो गए ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए एवं सत्य कथन का चयन कीजिए। सत्य कथन का चयन करना है। भारतीय संविधान में वर्तमान स्थिति में एकल नागरिकता का प्रावधान है। हमारे यहाँ एकल नागरिकता है। आप छत्तीसगढ़ के अलग नागरिक और भारत के अलग नागरिक नहीं होंगे, जिस प्रकार से अमेरिका में होता है, वहाँ पे डबल नागरिकता होती है। अमेरिका के अपना एक नेशनल सिटीजनशिप और उसके एक स्टेट के अलग सिटीजनशिप, दो सिटीजनशिप मिला जाता है, लेकिन हमारे देश में एकल नागरिकता है, तो ये कथन सही है। नागरिकता के संबंध में विधि निर्माण का अधिकार का वर्णन अनुच्छेद तेरह में किया गया है। तो भारतीय संविधान में सिटीजनशिप ना, नागरिकता का वर्णन जो है वो भाग दो आर्टिकल आर्टिकल आपका पाँच से ग्यारह में इसका वर्णन है, और मौलिक अधिकार जो है वो आपका बारह से पैंतीस है। तो तेरह वाला तो मौलिक अधिकार का आर्टिकल है, नागरिकता का तो पाँच से ग्यारह है, तो ये ऑप्शन तो आपका सीधा गलत हो गया। संसद द्वारा नागरिकता के संबंध में सर्वप्रथम जो अधिनियम था 1955 में पारित किया गया था, ये भी सही बात है। तो सत्य कथन का चयन करना है, तो एक और तीन इसके सही है, तो ये इसका आंसर हो गया। निम्नलिखित अठारहवां, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए एवं सत्य कथन का चयन कीजिए। सत्य कथन का चयन कीजिए। किसी व्यक्ति को मंत्री परिषद का सदस्य बनाने के लिए आवश्यक है कि वह सदन का, संसद के किसी सदन का सदस्य हो। ऐसा जरूरी है, लेकिन ज़रूरी भी नहीं है। इतना भी ज़रूरी नहीं कि अगर कोई व्यक्ति सदन का सदस्य नहीं है तो उसको मंत्री नहीं बनाया जा सकता। उसको मंत्री बनाया जा सकता है। मंत्री बन जाने के बाद उसको किसी भी सदन का सदस्यता छः महीने के अंदर आपको लेना होता है। या तो लोकसभा का ले लो या तो राज्यसभा का ले लो, लेकिन किसी भी सदन का सदस्यता आप छः महीने के अंदर ले लो। छः महीने के तक नहीं लेते हो तो आप मंत्री पद से हट जाओगे, लेकिन आप बिना सदन, किसी भी सदन के सदस्यता ग्रहण किए भी आप छः महीने तक आप मंत्री रह सकते हो। तो इस प्रकार से किसी व्यक्ति को मंत्रिपरिषद का सदस्य बनने के लिए, मंत्री पद, मंत्री बनने के लिए आवश्यक है कि वह सदन, संसद के किसी सदन का सदस्य हो। ये ऑप्शन आपका गलत हो जाता है। यदि कोई व्यक्ति मंत्री बनते समय संसद सदन का सदस्य नहीं है तो उसे एक महीने नहीं छः महीने के अंदर संसद सदस्य बनना अनिवार्य है। तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। मंत्रियों की नियुक्ति में राष्ट्रपति का निर्णय जो होता है वो अंतिम होता है। ये ऑप्शन मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति जो होते हैं वो प्रधानमंत्री के सलाह पे करते हैं, तो ये ऑप्शन भी आपका गलत हो गया। तो सत्य कथन इसमें से कोई भी नहीं है, तो ऑप्शन डी इसका सही होता है। इसमें एक महत्वपूर्ण चीज़ आपको मैं बता दूं, दो चीज़ें होती हैं, एक होता है नियुक्ति और दूसरा होता है निर्वाचन। नियुक्ति जो होता है वो कोई व्यक्ति, जैसे राष्ट्रपति किसी व्यक्ति को नियुक्त करते हैं, जैसे हम लोग प्रधानमंत्री को चुनते नहीं हैं, हम डायरेक्ट हमको प्रधानमंत्री को चुनने का कोई अधिकार नहीं, प्रधानमंत्री निर्वाचित नहीं होते हैं। प्रधानमंत्री को जो सदन के बहुमत होता है, उनके जो बहुमत के नेता होते हैं, सदन के बहुमत के नेता होते हैं, उनको प्रधानमंत्री राष्ट्र प्रधा-, उनको राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त करते हैं। और दूसरा होता है निर्वाचन, जिसको हम लोग चुनते हैं, जैसे कि एमपी, एमएलए, वाइस प्रेसिडेंट, ये सब होते हैं निर्वाचित। तो ये आपको पता होना चाहिए, नियुक्ति और निर्वाचन दोनों अलग चीज़ें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 19 में भारतीय संविधान में, में उपराष्ट्रपति को कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करने के लिए किस अनुच्छेद के तहत सशक्त किया गया है? तो आपको उपराष्ट्रपति के संबंधित कुछ आर्टिकल हमेशा आपको याद होना चाहिए। तो इसके आंसर होंगे अनुच्छेद पैंसठ। अनुच्छेद पैंसठ में उपराष्ट्रपति को कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करने के लिए अधिकृत किया गया है। पैंसठ में कहा गया है कि राष्ट्रपति के कृत्यों का निर्वहन उपराष्ट्रपति करते हैं।
और वो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेंगे। वह इसी प्रकार आर्टिकल चौंसठ जो होता है, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। ये राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं, ये चौंसठ में कहा गया है। तिरसठ में कहा गया है कि भारत का भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। तिरसठ में कहा गया है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। चौंसठ कहा गया है कि जो उपराष्ट्रपति होंगे वो राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष होंगे। पैंसठ में कहा गया है कि वो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकते हैं। इस प्रकार आपको आर्टिकल पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर बीस, मंत्रिपरिषद के सदस्य एक साथ तैरते हैं और एक साथ ही डूबते हैं, ये कथन सामूहिक उत्तरदायित्व के सिद्धांत पर किसके द्वारा कहा गया है? तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा टिपिकल है, इसका आपको स्टेटमेंट पता होना चाहिए। ये स्टेटमेंट कहा था मार्ले ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्कीस, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन कीजिए। सत्य कथन का चयन करना है तो स्वतंत्र भारत के प्रथम रक्षा मंत्री सरदार बलदेव सिंह थे, ये को ऑप्शन सही है। रक्षा, रक्षा से पता होना चाहिए बल, बल जो थे वो रक्षा करते हैं हमारी, तो प्रथम रक्षा मंत्री सरदार बलदेव सिंह थे। स्वतंत्रता के बाद गठित प्रथम मंत्रिमंडल में प्रधानमंत्री सहित कुल छब्बीस सदस्य थे, तो ये मेरे को नहीं पता था। मंत्रिमंडल के गठन हेतु विभागों का बंटवारा प्रधानमंत्री द्वारा किया जाता है, ये भी सही कथन है। सत्य कथन का चयन करना है तो मैं जब लक्ष्मीकांत पढ़ा हूँ तो मेरे को पता है वो कि वहाँ पे सिर्फ चौदह मंत्रियों का ही उल्लेख है, छब्बीस मंत्रियों का उल्लेख नहीं था। अब पता नहीं चौदह ही थे कि ज़्यादा थे, लेकिन मैं चौदह पढ़ा था तो मेरे को लगा कि ये ऑप्शन गलत हो सकता है। तो ऑप्शन एक और दो सत्य हैं, एक और तीन, तो इसका सही आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर बाईस, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए एवं सत्य कथन का चयन कीजिए। बयानबेवें संविधान संशोधन 2003 द्वारा मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित सदस्यों के कुल संख्या, कुल सदस्य संख्या के 15% का लिमिट लगा दिया गया था। ये बयानबे नहीं, ये इक्यानवेवां संविधान संशोधन 2003 के द्वारा लिमिट लगाया गया था। तो ये सत्य कथन बताना है, तो ये आपका ऑप्शन गलत हो गया। अनुच्छेद पचहत्तर तीन में मंत्रिपरिषद को के लोकसभा के प्रति सामूहिक उत्तरदायित्व का वर्णन किया गया है, तो ये ऑप्शन आपका सही है। सामूहिक उत्तरदायित्व के सिद्धांत के अनुसार संपूर्ण मंत्रिपरिषद को एक इकाई के रूप में माना गया है, अर्थात प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद से मंत्री पद से इस्तीफा देते हैं तो पूरी सरकार को इस्तीफा देना पड़ेगा, सरकार भंग हो जाती है। यदि लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया और अविश्वास प्रस्ताव पास कर दिया गया, मतलब पूरी मंत्रिपरिषद भंग हो जाएगी, सबको मंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ेगा।
तो आर्टिकल 75 बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आपको आर्टिकल 75 हमेशा याद रखना चाहिए। आर्टिकल 75 एक में कहा गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पे करेगा। ये आर्टिकल पचहत्तर एक कहता है। आर्टिकल पचहत्तर दो कहता है कि मंत्री राष्ट्रपति के प्रदान, मंत्री जो होंगे वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करेंगे। मंत्री जो होंगे वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करेंगे। उसी प्रकार आर्टिकल पचहत्तर तीन कहता है कि मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायित्व होंगे, जो ये ऑप्शन बता रहा है। तो ऑप्शन दो और ऑप्शन तीन सही है, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए एवं सत्य कथन का चयन कीजिए। भारत सरकार के प्रथम विधि अधिकारी को महान्यायवादी कहा जाता है। सत्य कथन बताना है ये, लेकिन सत्य है। महान्यायवादी का वर्णन भारतीय संविधान के भाग छः में किया गया है। भाग छः तो भाग पाँच और भाग छः, भाग पाँच में संघ के बारे में बताया गया है और भाग छः में राज्य के बारे में बताया गया है। महान्यायवादी मतलब अटॉर्नी जनरल, अटॉर्नी जनरल जो होंगे वो संघ में काम करते हैं और राज्य में एडवोकेट जनरल। महान्यायवादी तो ये संघ वाले हैं, तो संघ वाले तो भाग पाँच में होना चाहिए, तो भाग छः लिखा है तो ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। महान्यायवादी का वर्णन संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर में किया गया है, ये अब सही कथन है, तो एक और तीन सही है, तो इसका ऑप्शन हो गया ए। क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्नलिखित कथनों पर विचार कर सत्य असत्य कथन का असत्य कथन का चयन कीजिए। मंत्रिपरिषद का कोई मंत्री अपना त्याग पत्र केवल प्रधानमंत्री को संबोधित करके दे सकता है। मैंने बताया मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है, मंत्री नियुक्त होते हैं, यहाँ शब्द बताना, मंत्री नियुक्त होते हैं और इन इनको नियुक्ति करता है प्रेसिडेंट। मंत्रियों की नियुक्ति करता है प्रेसिडेंट। तो जब ये अपना त्याग पत्र देंगे तो भी ये अपना त्याग पत्र प्रेसिडेंट को ही देंगे, जिन्होंने इसको नियुक्त किया है ये अपना त्याग पत्र भी उन्हीं को देंगे। तो मंत्रिपरिषद अपना त्याग पत्र प्रधानमंत्री को देंगे, ये गलत है। मंत्रिपरिषद का कोई मंत्री अपना त्याग पत्र केवल राष्ट्रपति को संबोधित करके दे सकता है, ये सही है। मंत्रिपरिषद का कोई सदस्य अपना त्याग पत्र प्रधानमंत्री की अनुपस्थिति में गृह मंत्री को दे सकता है, ये गलत है। असत्य कथन बताना है, एक और तीन असत्य हैं, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, असत्य कथन का चयन करना है। असत्य कथन का चयन करना है। प्रधानमंत्री अपना त्याग पत्र राष्ट्रपति को देते हैं, सही बात है। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र प्रधानमंत्री को देते हैं, ये गलत बात है। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देते हैं, तो ये गलत बात है। प्रधानमंत्री के पद के लिए न्यूनतम आयु 35 वर्ष है, ये भी गलत बात है, क्योंकि प्रधानमंत्री बनने के लिए सदन के किसी भी सदस्य, सदन, सदन का सदस्यता उनको होना चाहिए। और चूँकि जानते हैं हम लोग कि लोकसभा में न्यूनतम आयु 25 है और राज्यसभा में 30 है, तो ये 35 वाला जो क्राइटेरिया है वो राष्ट्रपति के लिए लागू होता है। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के लिए मिनिमम एज 35 ईयर है, लेकिन प्रधानमंत्री के लिए मिनिमम एज 25 ईयर हो सकती है। तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। असत्य कथन बताना था तो 2 और 3 इसका असत्य है, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो गया। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों की अवधारणा किस देश से ली गई? तो बहुत आसान सवाल है। मौलिक अधिकार जो होते हैं फंडामेंटल राइट, वो अमेरिका के संविधान से लिया गया है। इसका आंसर ए सही हो गया। क्वेश्चन 27, भारत निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता भारतीय एवं अमेरिकी संघ में एक समान है? अमेरिका में दोहरी सदस्यता है, दोहरी नागरिकता है, लेकिन भारत में एकल नागरिकता है। एकल न्यायपालिका जो होगी ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, उपरोक्त सभी भी नहीं हो सकता, तो आंसर आपका सी होगा, एकल न्यायपालिका। भारत में भी एकल न्यायपालिका है, राज्यों की अलग न्यायपालिका और केंद्र की अलग न्यायपालिका नहीं है। उसी प्रकार अमेरिका में भी एकल न्यायपालिका है, तो ऑप्शन इसका सही सही आंसर होगा। 28 क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से अधिकार राष्ट्रपति को प्राप्त नहीं है? राष्ट्रपति को प्राप्त अधिकार नहीं है तो वो प्रधानमंत्री की नियुक्ति करते हैं, देश के किसी भाग में आपातकाल लागू करते हैं। आर्टिकल 352 के तहत देश के किसी भाग में आपातकाल को लागू करते हैं। प्रधानमंत्री की नियुक्ति पचहत्तर, आर्टिकल पचहत्तर एक में बताया गया है कि राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करते हैं। देश के किसी भाग में आपातकाल तीन सौ बावन के तहत लगाते हैं। महान्यायवादी की नियुक्ति और किसी पद, मंत्री को पद से हटाना राष्ट्रपति को प्राप्त नहीं है। तो वो महान्यायवादी की नियुक्ति जो होती है, केंद्र सरकार अपने किसी न्याय विद्वान को महान्यायवादी के रूप में नियुक्त करती है, लेकिन किसी मंत्री को पद से किसी मंत्री को पद से हटाने का अधिकार राष्ट्रपति को नहीं है। तो ये ऑप्शन गलत हो गया। तो ऑप्शन केवल चार। महान्यायवादी की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह पर अनुच्छेद छिहत्तर के तहत राष्ट्रपति करते हैं। तो किसी मंत्री को पद से नहीं हटा सकते, राष्ट्रपति को प्राप्त नहीं है ये अधिकार, तो ऑप्शन केवल बी इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए एवं सत्य कथन का चयन कीजिए। सत्य कथन का चयन करना है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति का वर्णन संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर एक में किया गया है, कई बार पढ़ चुके हैं आज हम लोग, यह इसका सही आंसर है। श्रीमती इंदिरा गांधी जब प्रधान प्रथम बार प्रधानमंत्री बनी तब वह राज्यसभा की सदस्य थी, ये पता नहीं मेरे को। प्रधानमंत्री की पदावधि का वर्णन अनुच्छेद पचहत्तर दो में किया गया है, मान लो ये भी नहीं पता है। सत्य कथन का चयन करना है तो ऑप्शन एक तो सत्य है और ऑप्शन एक तीनों में है। पदावधि का वर्णन पचहत्तर दो में आज हम लोगों ने क्या देखा, पचहत्तर दो में मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करते हैं, तो इसमें पदावधि का भी वर्णन हो गया, तो ये भी सही है। तो इसका आंसर जो है वो ट्वेंटी नाइन का सी, सी इसका आंसर है, एक दो तीन सही। प्रधान इंदिरा गांधी जब प्रथम बार प्रधानमंत्री बनी तब वो राज्यसभा की सदस्य थी, ये आपको फैक्ट पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन करना है। भारत के महान्यायवादी को केवल भारत के उच्चतम न्यायालय में सुनवाई का अधिकार होता है, ये बिल्कुल भी गलत बात है। महान्यायवादी को उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय, किसी भी सेशन न्यायालय, क्रिमिनल न्यायालय में सुनवाई का अधिकार है। उन, वो भारत के सर्वोच्च विधि अधिकारी होते हैं, उनको किसी भी न्यायालय में सुनवाई के लिए नहीं रोका जा सकता वो। तो ये क्वेश्चन गलत, ये ऑप्शन गलत हो गया। महान्यायवादी को यह अधिकार है कि वह सदन, संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही में भाग ले सकते हैं, सही बात है, भाग ले सकते हैं लेकिन वोट नहीं दे सकते, वोट वो नहीं दे सकते लेकिन भाग ले सकते हैं। महान्यायवादी को यह अधिकार भी प्राप्त है कि वह संसद के किसी भी सदन में अपने विचार भी व्यक्त कर सकते हैं, ये भी सही है। सत्य बताना है, दो और तीन सही है, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होता है। भारत ऑप्शन नंबर क्वेश्चन इकतीस, भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। इस कथन का तात्पर्य है कि भारत का कोई अपना नेशनल रिलीजन नहीं है, तो भारत का राज्य स्तर पर कोई धर्म नहीं है। भारत सभी धर्मों को समान रूप से देखता है, सबको प्रोत्साहित करता है, उसका अपना एक स्टेट लेवल का धर्म नहीं है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। क्वेश्चन बत्तीस, निम्नलिखित कथनों पर विचार कर सत्य कथन का चुनाव करना है। संविधान सभा द्वारा हाथी को प्रतीक चिन्ह के रूप में स्वीकार किया गया था, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये आपको पता होना चाहिए। संविधान सभा द्वारा बाघ को नहीं। प्रेम बिहारी राय नारायण रायजादा भारतीय संविधान के प्रमुख सुलेखक कैलीग्राफर थे, ये कैलीग्राफर थे, तो ये भी ऑप्शन सही है। सत्य कथन का चुनाव करना है, एक और तीन सही है, तो इसका ऑप्शन बी सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाए गए संविधान में कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थीं? अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे थे और आठ अनुसूचियां थीं, जो अभी बारह हो चुकी हैं, और अनुच्छेद भी लगभग चार सौ सत्तर के आसपास हो चुके हैं। तो तीन सौ पचहत्तर अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थी जब वो लागू किया गया था, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, संविधान सभा के गठन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा सत्य कथन का चयन करना है। संविधान सभा के कुल सदस्यों की संख्या थ्री एटी नाइन थी, सही है। प्रांत एवं देसी रियासतों को उनकी जनसंख्या के अनुपात में सीटें आवंटित की गई थी, ये भी सही है।
देसी रियासतों के प्रतिनिधियों का चयन ब्रिटिश प्रशासन द्वारा किया जाना था, ये गलत है। देसी रियासत के प्रतिनिधि का चयन उसी देसी रियासत के जो राजा होते थे वो राजा अपने प्रतिनिधियों का चयन राजा करते थे, न कि ब्रिटिश शासन करती थी। तो ये ऑप्शन गलत हो गया। सत्य कथन का चुनाव करना एक और दो सही है, तो इसका ऑप्शन ए सही होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, उन्नीस सौ सत्ताईस में गठित साइमन कमीशन सत्ताईस में गठित हुआ है, तो ऑब्वियसली इसके पहले वाला एक्ट क्या, उन्नीस सौ उन्नीस वाला एक्ट के अंतर्गत इसको बता, उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट में कहा गया था कि दस साल में एक बार एक कमेटी बैठाई जाएगी कि जो इस अधिनियम के मूल्यांकन करेगी कैसा चल रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार ही होगा, यह कथन किस व्यक्ति ने व्यक्त किया था? तो ये महात्मा गांधी ने किया था। महात्मा गांधी ने कहा था कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार ही होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, एक नागरिक के मूल कर्तव्यों में से कौन सा कर्तव्य सम्मिलित नहीं है? मौलिक कर्तव्य जो है वो आर्टिकल इक्यावन का में बताया गया है, भाग चार का। प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा उसका संवर्धन करना सही है। स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को संजोए रखने और उनका पालन करना ये भी सही है। अस्पृश्यता मिटाने का प्रयास करना ये ऐसा नहीं है, तो ऑप्शन इसका सी इसका सही आंसर है। मौलिक कर्तव्य अस्पृश्यता मिटाना हमारा मौलिक कर्तव्य नहीं है, हमारा मौलिक अधिकार है कि आप अस्पृश्यता कर ही नहीं सकते। आप अगर अस्पृश्यता करोगे तो आपको सज़ा मिलेगी, तो ऑप्शन इसका सी सही होगा। भारत के संविधान के किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों के अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन पर नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है? तो ये पांचवीं अनुसूची, ट्राइबल क्षेत्र के लिए पांचवीं अनुसूची और छठवीं अनुसूची दो इंपॉर्टेंट है। छत्तीसगढ़ में पांचवीं अनुसूची लागू है, छठवीं अनुसूची आगे हम लोग देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया है। समान कार्य के लिए संविधान समान वेतन राज्य के नीति निर्देशक तत्व में आर्टिकल थर्टी नाइन के तहत दिया गया है। रिट है संविधान के अनुच्छेद थर्टी टू में संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया गया है, जिसमें बंदी प्रत्यक्षीकरण, हेबियस कॉर्पस मतलब सर सशरीर उपस्थित करें, सशरीर उपस्थित करें, हेबियस कॉर्पस बंदी प्रत्यक्षीकरण। ए का हो गया तीन, ए का हो गया तीन, ये ऑप्शन आपका गलत होगा, ये ऑप्शन होगा ही नहीं। परमादेश, हम आदेश देते हैं कि परमादेश आदेश, हम आदेश देते हैं कि बी का हो गया चार, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो गया। प्रतिषेध, रोकना, उत्प्रे उत्प्रेषण पूर्णतः सूचित करें, डी का हो गया एक, सी का हो गया दो। प्रतिषेध मतलब मना करते हैं।
क्वेश्चन नंबर 41, निम्नलिखित कथनों पर विचार कर सत्य कथन को बताना है। सार्वजनिक उपक्रम समिति के विचार प्रतिपादन जी वी मावलंकर ने किया था, नहीं पता। इस समिति को मूर्त रूप प्रदान करने के लिए कृष्ण मेनन समिति का गठन किया गया था, नहीं पता। इस समिति में इस समिति में कुल 22 सदस्य होते हैं, जिसमें से 15 सदस्य राज्यसभा से और 7 सदस्य लोकसभा से चुने जाते हैं। संविधान भारतीय संसदीय समिति के बारे में आप जब पढ़ोगे तो लोग जो सार्वजनिक उपक्रम समिति है इसमें 22 सदस्य होंगे, जिसमें से हमेशा 15 सदस्य जो होंगे वो लोकसभा से होंगे और 7 सदस्य होंगे जो वो राज्यसभा से होंगे। ये आपको हमेशा पता होना चाहिए। 22 में 15 लोकसभा से, 7 राज्यसभा से। इसमें उल्टा दिया हुआ है तो ये स्टेटमेंट आपका गलत है। सत्य कथन बताना है तो तीसरा ऑप्शन गलत है, तो तीसरा ऑप्शन गलत है तो ये तो नहीं होगा क्योंकि इसमें 3 है। उपरोक्त सभी ये भी नहीं होगा क्योंकि इसमें भी 3 है। या तो होंगे ए या तो बी या फिर सी। तो आपको रिस्क लेना है या तो आप छोड़ सकते हो, अगर आपको नहीं पता है इन दोनों के बारे में, या तो रिस्क ले सकते हो या छोड़ दे सकते हो। मैं आपको बोलूँगा कि आपको चांस है यहाँ पे 50-50 का, तो आप रिस्क लो और ऑप्शन बी को टिक करो जो आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए एवं असत्य कथन का चयन कीजिए। असत्य कथन का चयन करना है। लोकसभा के नियम समिति का पदेन अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष होता है। लोकसभा जो अध्यक्ष होंगे वही लोकसभा से संबंधित नियम को बनाते हैं, इसीलिए वो नियम समिति के पदेन अध्यक्ष होते हैं। ये कथन सही है। कार्य मंत्रणा समिति का गठन केवल लोकसभा में किया जाता है। सद-, सदन में प्रस्तुत दस्तावेजों से संबंधित समिति का गठन सर्वप्रथम 1975 में किया गया था। असत्य कथन का चयन करना है। असत्य कथन एक तो होगा नहीं, एक तो सही है, एक सही है, ये भी नहीं होगा, ये उपरोक्त सभी, सब में एक है, एक तो सही है और तीनों में एक है, तो ऑप्शन ए इसका सही होगा क्योंकि तीनों ऑप्शन हो ही नहीं सकते। नहीं पता था फिर भी लगा सकते हैं, इसका ऑप्शन ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर 43, सही मिलान बनाना है। अनुच्छेद 13(1 ये हो गया मूल अधिकार से संबंधित 12 से 35 तक हमारा आर्टिकल है। तो अनुच्छेद 13 जो बोलता है वो अन्य विधियों से मूल अधिकारों की सुरक्षा करता है। अनुच्छेद 13 जो बोलता है वो अन्य विधियों से मूल अधिकारों की सुरक्षा के बात करता है, तो संविधान पूर्व विधियों से सुरक्षा के बात करता है। आर्टिकल 16 जब बात करोगे, आर्टिकल 16 हमेशा आपको रोजगार से संबंधित बता, आर्टिकल 16 बोलेगा शुरुआत में कि लोक नियोजन में किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए। फिर वही 16 के अंदर 1 2 3 4 में आपको आरक्षण का प्रावधान मिलेगा।
लोक नियोजन या फिर रोजगार एम्प्लॉयमेंट में आरक्षण की बात हमेशा सोलह में की जाएगी। आपको ये पता होना चाहिए कि सोलह से संबंधित जो होंगे नौकरियों में अवसर की समानता की बात करेगा। बी का एक, बी का एक, ऑप्शन सी सही है। तेरह ए का दो, ए का दो। अनुच्छेद चौदह में विधि के समक्ष समता की, अनुच्छेद चौदह बोलता है विधि के समक्ष समता और विधि के समान संरक्षण, विधि के समक्ष समता और विधि के समान संरक्षण की बात ये करता है। आर्टिकल फोर्टीन सोलह चार क ये आपको आरक्षण की बात करेगा, डी का चार, ऑप्शन सी सही है इसका। सत्य कथन का चयन करना है। ग्राम पंचायतों का गठन अनुच्छेद चालीस में किया गया था, एकदम सत्य है। आर्टिकल फोर्टी आपको मुंह जबानी याद होना चाहिए कि ये ग्राम पंचायत से जुड़ा हुआ आर्टिकल है। सहकारी समितियों का गठन का प्रावधान अनुच्छेद तिरालीस क में किया गया है, तो ये गलत है। अनुच्छेद तिरालीस क में सहभागी प्रबंधन, अनुच्छेद तिरालीस क में एक संगठन है उसके कर्मचारियों के संगठन में प्रबंधन की सहभागिता सुनिश्चित करने के लिए तिरालीस क को बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था, तो ये आपका गलत है। अनुच्छेद उनतालीस क में समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता के बारे में बताया गया है, ये एकदम कथन सही है। अनुच्छेद उनतालीस क में समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता के बारे में बात की गई है, तो ये कथन सत्य है। तो एक और तीन इसका सही आंसर है, तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाता है। कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है। छठवीं, तीसरी, सातवीं और दूसरी, दूसरी और तीसरी आपको ये सीक्वेंस पता होना चाहिए। अनुसूची पहले में रंग भारत संघ के राज्यों का नाम लिखा गया है। दूसरा में पहले वो उनको जो भी भारत संघ के अधिकारी होंगे, जो शासकीय सेवक होंगे, उनको पहले वेतन की बात की गई है। सबसे पहले बताया गया कि आप वेतन कितना लोगे, फिर उनको बताया गया चलो आप वेतन मिल गया, अब आप अपने पद का शपथ लो। ये सीक्वेंस आपको पता होना चाहिए कि अनुच्छेद दो में सबसे पहले वो वेतन की बात करते हैं, पहले, पहले पैसे की बात करते हैं, फिर अनुच्छेद तेईस में, तीन में, अनुसूची तीन में वो शपथ की बात करते हैं। तो दूसरे अनुसूची में वेतन, तो ये आपका सही है। तीसरी अनुसूची में शपथ की बात की गई, ये भी सही है, तो ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। सातवीं अनुसूची में संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची की बात की गई, ये भी नहीं होगा, तो ऑप्शन ए सही होगा। पूरे भारत में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जात जनजातियों के बारे में प्रशासन व नियंत्रण के बारे में उपबंध जो किया गया है ये पांचवा अनुसूची में किया गया है। छठवीं अनुसूची में जो है वो असम, असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा, इन चार राज्यों में प्रशासन से संबंधित जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन में संबंध में छठवीं अनुसूची में बताया गया है। इस तरह का उल्लेख आर्टिकल ने अनुसूची पाँच में कहा गया है। क्वेश्चन फोर्टी सिक्स, निम्नलिखित समितियों संसद में सेवा समितियों के अंतर्गत आती हैं। ये बहुत ही अजीब टाइप का क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा ए, वन टू थ्री फोर। वेतन भत्ता समिति, आवास समिति, ग्रंथालय समिति, सामान्य प्रयोजन समिति। इसमें आप odd one odd one out आप कर सकते हो। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, असत्य कथन का चयन करना है। असत्य कथन का चयन करना है। लोकसभा अध्यक्ष का वर्णन अनुच्छेद तिरानवे में किया गया है, ये सही कथन है। आपको अनुच्छेद तिरानवे आपको याद होना चाहिए। अनुच्छेद तिरानवे बताया गया है कि लोकसभा के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष का उपबंध किया गया है, ये आर्टिकल 93 कहता है। लोकसभा के अध्यक्ष का चुनाव में संसद के सभी सदस्य भाग लेते हैं, नहीं। लोकसभा का अध्यक्ष है तो लोकसभा के सदस्य ही इसके अध्यक्ष अपने बीच से कुछ अध्यक्ष चुनेंगे, तो इसके लोकसभा के ही सदस्य इसके चुनाव में भाग लेते हैं, न कि राज्यसभा के। क्योंकि संसद बोला है तो संसद में संसद जो शब्द है इसमें आता है लोकसभा, राज्यसभा प्लस प्रेसिडेंट, ये तीनों को मिला के बोला जाता है संसद। तो लोकसभा के अध्यक्ष के चुनाव में संसद न होके सिर्फ लोकसभा के सदस्य ही भाग लेते हैं, तो ऑप्शन ये दो गलत हो गया। लोकसभा का अध्यक्ष अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देता है, नहीं। लोकसभा के जो अध्यक्ष होते हैं वो त्यागपत्र अपना उप उपाध्यक्ष को देते हैं। तो ये असत्य कथन का चयन करना, दो और तीन असत्य हैं, तो इसका ऑप्शन सी सही होगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन कीजिए। सत्य कथन, नीति निर्देशक तत्वों को आयरलैंड के संविधान से लिया गया है, सही बात है। नीति निर्देशक तत्वों को संविधान की आत्मा जी ऑस्टिन ने नहीं किया गया था, अंबेडकर साहब ने कहा है, तो ये गलत है। नीति निर्देशक तत्व वाद योग्य होते हैं, नहीं। नीति निर्देशक तत्व जो होते हैं वो शायद यहाँ पे मैं गलत हो जा रहा हूँ, सॉरी उसके लिए। नीति निर्देशक तत्व जो होते हैं वो वाद योग्य होते हैं, नहीं। फंडामेंटल राइट जो होंगे वो वाद्य होंगे, लेकिन डीपीएसपी जो होंगे वो वाद योग्य नहीं होते हैं। मतलब आप इसको हनन होने के रूप में आप कोर्ट में जाके आप उसको उसको लेने के लिए आप जस्टिफाई नहीं कर सकते। तो ये ऑप्शन तीसरा तो गलत है, ये तो श्योर है। तो ऑप्शन तीन गलत है और सत्य कथन बताना है, तो तीन नहीं है, इसमें भी तीन नहीं है, इसमें भी, तो तीन ऑप्शन तो सीधे कट गए, तो ऑप्शन होगा ए सही।
तो शायद ये अंबेडकर न जी एस टी इसका सही आंसर ही होगा। तो ऑप्शन बी तो सही लग रहा है फिर, तो एक और दो सही होंगे, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी नाइन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन करना है। निंदा प्रस्ताव लोकसभा के साथ साथ राज्यसभा में भी प्रस्तुत किया जा सकता है। इसे प्रस्तुत करने का कारण बताना अनिवार्य है। यह मंत्रिपरिषद की नीतियों और कार्यों के विरुद्ध निंदा के लिए लाया जाता है। आप निंदा प्रस्ताव और एक अविश्वास प्रस्ताव, इसको हमेशा साथ में पढ़ोगे, आप लक्ष्मीकांत पढ़ोगे, दोनों को डिफरेंस स्पष्ट बताया गया है कि निंदा प्रस्ताव जो होता है वो लोकसभा में, दोनों लोकसभा में ही लाए जाते हैं, दोनों लोकसभा में ही लाए जाते हैं। और निंदा प्रस्ताव को लाने के आपको कारण बताना जरूरी है, आपको कारण बताना जरूरी है, इसमें आपको कारण बताना नहीं पड़ता है। लेकिन आप निंदा प्रस्ताव जब लाओगे तो आप किसी एक मंत्री के लिए या दो मंत्री के लिए या सभी मंत्रियों के लिए के विरुद्ध ला सकते हो, लेकिन अविश्वास प्रस्ताव हमेशा सभी मंत्रियों परिषद, संपूर्ण मंत्री परिषद के विरुद्ध लाया जाता है। एक डिफरेंस निंदा प्रस्ताव का है कि आपको इसका कारण भी बताना पड़ेगा, सभी मंत्रियों के विरुद्ध लाया जाता है। इसके साथ ही निंदा प्रस्ताव अगर पारित हो गया तो आपको रिजाइन देने की ज़रूरत नहीं है, रिजाइन देना आवश्यक नहीं है। और इस, लेकिन अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया तो आपको रिजाइन देना पड़ेगा। और मंत्रिपरिषद इसमें निंदा प्रस्ताव में मंत्रियों के किसी एक कार्य नीति के विरुद्ध ही निंदा लाया जाता है, तो इसी को निंदा प्रस्ताव कहा जाता है। इस प्रकार निंदा प्रस्ताव लोकसभा के साथ साथ राज्यसभा में नहीं, इसे प्रस्तुत करने का कारण बताना चाहिए। या मंत्रिपरिषद की नीतियों कार्यों के विरुद्ध निंदा लाया जाता है, ये सही है। सत्य कथन बताना है, दो और तीन सही है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सत्य कथन का चयन कीजिए। सत, सद, संसद के स्थायी समितियों में लोक लेखा समिति सबसे बड़ी समिति होती है, नहीं। समिति की जब भी बात आएगी उसमें सबसे बड़ी समिति की जब बात आती है, सबसे बड़ी समिति वो होगी प्राकलन समिति। ये हमेशा आपको पता होना चाहिए कि सबसे बड़ी समिति होती है प्राकलन समिति, जिसमें होते हैं तीस सदस्य, और ये तीसों के तीसों सदस्य जो होते हैं वो लोकसभा से चुने जाते हैं, जिनका कार्यकाल एक साल का होता है। संविधान संसद की स्थायी समितियों में सबसे बड़ी समिति जो होती है, सबसे बड़ी समिति वो होती है प्राकलन समिति, और जिसमें तीस सदस्य होते हैं जो लोकसभा से आते हैं, कार्यकाल एक साल होता है। तो ऑप्शन एक गलत हो गया। प्राकलन समिति का गठन केवल लोकसभा से किया जाता है, ये सही हो गया। सरकारी अपव्यय को रोकने के हेतु नियमों की सिफारिश प्राकलन समिति किया जाता है, ये भी सही है। सत्य कथन का चयन करना है, दो और तीन सही थे, इसका ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाता है। इस प्रकार हम लोगों ने पॉलिटी के पचास क्वेश्चन देखे, ये पार्ट वन है। इसका नेक्स्ट पार्ट आएगा पार्ट टू, जिसमें पॉलिटी के नेक्स्ट पचास क्वेश्चन डील करेंगे हम लोग। तो आप बने रहिए हमारे साथ। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.